सागर में इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना हुई है। सिर्फ 1000 रुपए के लिए अस्पताल में बच्चे का शव देने से इनकार कर दिया तो बच्चे की दादी को लोगों के सामने भीख मांगनी पड़ी। किसी तरह से जब शव मिला तो उसे ले जाने के लिए एम्बुलेंस नहीं मिली। मजबूरन बच्चे के दादा को पानी में भीगते हुए शव लेकर जाना पड़ा। टीकमगढ़ में मिड डे मील की चौंकाने वाली तस्वीर सामने आई है। यहाँ जिला मुख्यालय से कुछ ही दूरी पर चकरा प्राइमरी स्कूल में बर्तन नहीं होने से बच्चों को हाथों में रोटी और दाल दी जा रही है। टीकमगढ़ में एक धार्मिक कार्यक्रम के दौरान जमकर अश्लीलता हुई। फिल्मी गानों पर डांसर्स ने जमकर ठुमके लगाए तो लोगों ने नोट भी उड़ाए। इस दौरान वहां पुलिस वाले भी मौजूद रहे। दमोह में ओडिशा की रहने वाली एक नाबालिग लड़की को बेचे जाने का मामला सामने आया है। लड़की को किसी और नहीं बल्कि उसके माता पिता ने ही मानव तस्करों को बेच दिया था। किसी तरह से लड़की इनके चंगुल से छूटकर पुलिस तक पहुंची। दमोह में एम्बुलेंस नहीं मिलने से गर्भवती महिला को खाट पर अस्पताल ले जाना पड़ा, जिसकी वजह से रास्ते में ही डिलीवरी हो गई। वक्त पर इलाज नहीं मिलने से बच्चे की मौत हो गई और महिला की हालत गंभीर है। राजस्थान के धौलपुर के जिला जेल में कैदियों के दो गुटों के बीच पत्थरबाजी और मारपीट हो गई। वर्चस्व की लड़ाई को लेकर हुई पत्थरबाजी में विधायक बीएल कुशवाहा समेत दो कैदी बुरी तरह घायल हो गए। भरतपुर सेंट्रल जेल में ही सुरक्षा में बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया है। यहाँ जेल में बंद एक कैदी ने अपने फेसबुक पेज पर जेल के अंदर की तस्वीरें पोस्ट की हैं। बड़ा सवाल ये है कि जेल में बंद इस कैदी ने अपनी तस्वीरें कैसे खींची और उसे फेसबुक पर कैसे पोस्ट किया। राजस्थान के रायसिंह नगर में सवारी बैठाने को लेकर रोडवेज और प्राइवेट बस वालों के बीच झगड़ा हो गया। प्राइवेट बस वालों ने रोडवेज के कंडक्टर की पिटाई कर दी, जिसके बाद रोडवेज चालकों ने सड़क पर जाम लगा दिया। राजस्थान के धौलपुर में बाइक सवार बदमाशों ने व्यापारियों से 4,56,000 रुपए लूट लिए। घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने इलाके में नाकाबंदी की, लेकिन बदमाशों को नहीं पकड़ सकी। कोटा में डेंगू का कहर तेजी से फैल रहा है। यहाँ डेंगू के 33 नए मामले सामने आए हैं। डेंगू की वजह से अब तक 3 लोगों की मौत भी हो चुकी है।